हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी लोगों का Testbook के ऊपर तहे दिल से स्वागत है। तो इस शॉर्ट वीडियो के माध्यम से मैं आपको सिखाने वाली हूँ मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी, आपकी अणु कक्ष सिद्धांत, जो कि one of the most important concept है और इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जामिनर आप लोगों के पेपर के अंदर पूछता है। तो ध्यान से समझते हुए चलना कि ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी क्या होती है। ठीक है, आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज एक लाइक जरूर ठोकना और मेरे साथ 6 पीएम पे आप लोग जुड़ सकते हो TGT PGT channel Testbook super coaching पर, जहां पर हम लोग तैयारी करेंगे अपने कंपटीशन एग्जाम्स की जोरदार तरीके से। तो टीजीटी पीजीटी हायर लेवल की साइंस में आप लोगों को सिखाती हूँ इस चैनल पर और एकदम धमाकेदार धुएंदार आपके कॉन्सेप्ट इतने स्ट्रांग हो जाएंगे कि कोई भी पेपर को आप चुटकियों के अंदर दोस्तों कर लोगे क्वालिफाई। तो कहानी कुछ इस प्रकार है कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी कहाँ से आई, इसने कहाँ से जन्म लिया। तो दोस्तों चलो इसको डिस्कस करते हैं। ऑक्सीजन के पास 16 इलेक्ट्रॉन हैं, हम सब जानते हैं। कोई आपसे पूछे कि ऑक्सीजन में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, सबको पता है कि मैम ऑक्सीजन के पास अगर मैं बात करूं तो 16 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अगर ऑक्सीजन के पास 16 इलेक्ट्रॉन है तो कहने का मतलब इवन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। मैं आपसे फटाफट से पूछूं कि इसकी चुंबकत्व क्या है भाई बताओ, तो आप बोलोगे कि मैम ऑब्वियसली ये डायामैग्नेटिक होगा। ठीक है, ऑब्वियसली मैम डायामैग्नेटिक होगा, ये प्रतिचुंबकीय पदार्थ होगा। ठीक है, और मैग्नेटिक फील्ड को रिपेल करेगा। जैसे ही हम किसी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर इसको रखेंगे तो ये मैग्नेटिक फील्ड में रिपल्शन शो करेगा, है ना, आकर्षित नहीं करेगा चुंबकीय क्षेत्र को, फील्ड को अपनी तरफ, क्योंकि ये प्रतिचुंबकीय है, डायामैग्नेटिक। गाइस डायामैग्नेटिक सब्सटेंसेस, प्रतिचुंबकीय पदार्थ मैग्नेट से दूर भागते हैं। ठीक है, जैसे कि, और मैग्नेट से चिपकते नहीं है। जैसे मैं प्लास्टिक की बात करूं, आप प्लास्टिक को मैग्नेट के ऊपर चिपकाओ कभी नहीं चिपकेगा। मैं लकड़ी की बात करूं, लकड़ी को आप मैग्नेट पे चिपकाओ कभी नहीं चिपकेगा। तो इसी प्रकार ऑक्सीजन के पास 16 इलेक्ट्रॉन्स, 16 इलेक्ट्रॉन्स मतलब डायामैग्नेटिक, प्रतिचुंबकीय, तो इसे भी तो चुंबक के साथ चिपकने नहीं चाहिए, डन बात है। लेकिन कहानी में कुछ ट्विस्ट है। ऐसा देखा गया कि लिक्विड ऑक्सीजन यार लोहे के पीसेस को मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो रहा था, ठीक है, मैग्नेटिक सब्सटेंसेस को अपनी तरफ खींच रहा था। साइंटिस्ट के दिमाग में हैरानीजनक बात आ गई, भैया अगर किसी में इवन इलेक्ट्रॉन्स हैं, अगर कोई प्रतिचुंबकीय पदार्थ है तो कैसे ये चुंबक की तरफ आकर्षित हो रहा है? कहानी में तो कुछ गोलमाल है। और इस ऑक्सीजन की चुंबकत्व को प्रूफ करने के लिए, मैग्नेटिज्म को प्रूफ करने के लिए यहां पर कहानी कुछ इस प्रकार हुई कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी ने जन्म लिया, एमओटी ने जन्म लिया, और ऐसा जन्म लिया कि आप लोगों के पेपर के अंदर बहुत सारे सवाल भी पूछे जाते हैं। और one of the most important theory, अगर मैं केमिकल बॉन्डिंग की बात करूं, रासायनिक बंध की सबसे महत्वपूर्ण, शानदार, बिंदास थ्योरी में से एक थ्योरी है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। तो ऑक्सीजन के पास 16 इलेक्ट्रॉन्स थे, लेकिन ये डायामैग्नेटिक होना चाहिए था, बट एक्सपेरिमेंट्स ने दिखाया कि ये तो पैरामैग्नेटिक पदार्थ है।
लिक्विड ऑक्सीजन अपने तरफ मेरे दोस्तों इतना स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिज्म शो करता है कि लिक्विड ऑक्सीजन अट्रैक्ट कर लेता है अपनी तरफ मेरे दोस्तों पदार्थों को, इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग चुंबकत्व इसके अंदर होता है। तो चलो मैं समझाती हूँ एमओटी की कहानी, ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी क्या है, ठीक है। अब आपके पास एटम्स प्रेजेंट है, परमाणु, परमाणु के कुछ ऑर्बिटल्स हैं, कक्ष, कक्ष क्या होते हैं, जहां पर इलेक्ट्रॉन को पाने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा है, इलेक्ट्रॉन से मिलने की क्षमता सबसे ज्यादा, उसको कक्ष कहते हैं। जैसे कि रितिका मैम को मिलने की प्रोबेबिलिटी कहाँ है सबसे ज्यादा, उनके घर में। मैं ऑफिस चले जाऊं, घूमने चले जाऊं, शॉपिंग चले जाऊं, ट्रिप पे चले जाऊं, कहीं पर भी जाऊं, अपने घर तो वापस आऊंगी ना। तो अगर आप मुझे मिलना चाहते हो, आपको मेरा एड्रेस पता चल गया कि मैम यहाँ रहती है, तो आप मुझे चुटकियों के अंदर मिल लोगे। इसी प्रकार जो आपके एटम्स होते हैं परमाणु, ठीक है, उनके अंदर इलेक्ट्रॉन्स को पाए जाने की क्षमता जहां मैक्सिमम होती है, मतलब इलेक्ट्रॉन का घर, उसे दोस्तों ऑर्बिटल्स कहते हैं, ऑर्बिट्स कहते हैं, ठीक है। तो एटम्स के पास अपने अपने कक्ष हैं जहां पे इलेक्ट्रॉन गोल गोल घूमते हैं। ये एटम्स के कक्ष आपस में मिलते हैं, मिलने के बाद एटॉमिक ऑर्बिटल्स आपकी कंबाइन करती है मेरे दोस्तों, यहीं पर इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है। ऐसा नहीं है कि मैं बोलूं शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से संयोजक बंध बन रहा है, भाई तूने इलेक्ट्रॉन हवा में छोड़ दिए, मैंने भी इलेक्ट्रॉन हवा में छोड़ दिए, चलो भैया हो गई शेयरिंग, बन गया बॉन्ड। नहीं, नेवर, ऐसे कभी भी आबंध नहीं बनते, बॉन्डिंग नहीं होती। आपके एटॉमिक ऑर्बिटल्स मिलते हैं, आपस में ओवरलैप करते हैं, इधर इलेक्ट्रॉन्स को शेयर किया जाता है दोस्तों, तो एटॉमिक ऑर्बिटल आपके कंबाइन करके बता, बनाते हैं आपके यहाँ मेरे दोस्तों आपके एटॉमिक ऑर्बिटल्स बनते हैं, ये आपके एटम के ऑर्बिटल्स कंबाइन कर कर। अगर तो ये ऐड होते हैं, यानी कि आपस में ऐड हो रहे हैं, तो हमारा बनता है बॉन्डिंग ऑर्बिटल। तो उस केस में हम बोलते हैं कि हमारा जो ऑर्बिटल बन रहा है कैसा बन रहा है, बॉन्डिंग ऑर्बिटल, यानी कि सिग्मा एस। अगर मेरे दोस्तों ये रिपेल करते हैं आपस में तो हमारा बनता है एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल, यानी कि इसको हम बोलते हैं सिग्मा स्टार एस। तो हमारे पास बॉन्डिंग ऑर्बिटल बनते हैं सिग्मा एस और हमारे पास एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल बनते हैं सिग्मा स्टार एस। आपने नाम सुना होगा ma'am bonding, ma'am anti bonding, clear है, ये सबने सुना है। अच्छा फ्रेंड्स, ये कॉन्सेप्ट chemistry का बहुत इंपॉर्टेंट है। जितनी कम ऊर्जा होगी ना किसी में, उसमें उतनी ही ज्यादा स्टेबिलिटी होगी, स्थिरता होगी। ये बात हमेशा याद रखना, हमेशा आप अपने ऊपर लागू करो। चलो मैं आपको ये जो कॉन्सेप्ट मैंने अभी बताया, इस लाइन को हम अपने ऊपर लागू करते हैं, हमारी डे टू डे लाइफ से रिलेट करते हैं। चलो करें मिलकर रिलेट, आ जाओ, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी मान लो आपके पास नौकरी नहीं है ना, आपकी स्टेबिलिटी क्या है, पैसा, मनी, अपना सपना मनी मनी मनी। आपकी स्टेबिलिटी है भाई मेरे पे जॉब लग जाए, मेरे पे अच्छा खासा पैसा हो जाए और मैं अपनी लाइफ को एंजॉय करूं, वो आपकी स्टेबिलिटी है, ठीक है। वो है क्या, आपकी स्थिरता, आपकी स्टेबिलिटी। डन है क्या, पैसा।
आप चाहते हो कि मुझे पैसा मिले, अभी आप अनस्टेबल, आपकी स्टेबिलिटी कम है क्योंकि आपके पास जॉब नहीं है, अभी आपके पास पैसा नहीं है, आप में एनर्जी बहुत ज्यादा है कि यार अब मैं ऐसा क्या करूं, ठीक है मैं फटाफट से ना ये वाला फॉर्म भर देता हूँ, ये पेपर निकल गया इसका फॉर्म भर देता हूँ, यहाँ से पढ़ लेता हूँ, रितिका मैम का कोर्स ले लेता हूँ, यूट्यूब के सेशन देख लेता हूँ, फटाफट से अपनी तैयारी करता हूँ, पूरे जोश में हो कि यार किसी तरीके से बस मेरा पेपर क्वालिफाई हो जाए, मैं पूरी जान लगा दूंगा मेरा पेपर क्वालिफाई करने के लिए। जब हमारे पास स्टेबिलिटी कम होती है, स्थिरता कम होती है, तो हमारे पास ऊर्जा ज्यादा होती है। ये याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये कॉन्सेप्ट इनवर्सली प्रोपोर्शनल है एक दूसरे के, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। इन केस मेरे दोस्तों अगर आपके पास स्टेबिलिटी की अगर मैं बात करूं, स्थिरता आ जाएगी, कहने का मतलब आपके पास जॉब आ जाएगी, कौन सी सरकारी जॉब, गवर्नमेंट जॉब अपनी पक्की है, उस टाइम पे मैं बोलूंगी गाइज bpsc TRE 3.0, 4.0, 5.0 निकल गया, आप बोलोगे मैम हार्डली मैटर्स, मेरे पास नौकरी है, मैं ऑलरेडी स्टेबल हूं, निकलता रहे, मुझे क्या फर्क पड़ता है भाई, ये स्टेबल, मुझे जरूरत ही नहीं है। तो जब हमें स्टेबिलिटी आती है तो हमारी एनर्जी कम हो जाती है, फिर हम मेहनत नहीं करते, ठीक है, इधर उधर भागते नहीं है, दर दर की ठोकरें नहीं खाती कि हे प्रभु मेरा पेपर निकल जाए, भैया कौन सा फॉर्म निकल रहा है, कहाँ की तैयारी करनी है। तो ये हमेशा याद रखना, बॉन्डिंग ऑर्बिटल्स की एनर्जी लेस होती है और जिसकी ऊर्जा कम होती है वो ज्यादा स्थिर होता है, इनमें स्टेबिलिटी ज्यादा होती है। एंटी बॉन्डिंग की जो एनर्जी है वो हाई होती है, इसलिए इनमें स्टेबिलिटी आपकी कम होती है। तो हो क्या रहा है, एटम के कक्ष मिल रहे हैं, मिलने के बाद मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना रहे हैं। सिग्मा एस अगर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल प्लस होकर बन रहे हैं तो आपका बॉन्डिंग बन रहा है, अगर ये माइनस हो रहे हैं आपस में तो आपका एंटी बॉन्डिंग बन रहा है, ये बात ध्यान रखना। जितने आपके एटॉमिक ऑर्बिटल होते हैं ना, आणविक कक्ष, उतने ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल भी होते हैं। जैसे मान लो यहाँ पे दो एटॉमिक ऑर्बिटल है तो दो ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना रहे हैं, एक बन रहा है सिग्मा दोस्तों, ये रहा, और एक बन रहा है anti bonding, that is sigma star. तो सिग्मा एंड सिग्मा स्टार जो है ये आपका फॉर्म हो रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट। एग्जामिनर पूछता है दो एटॉमिक ऑर्बिटल बनकर कितने आणविक कक्ष बनाएंगे, आप बोलोगे दो। तीन एटॉमिक ऑर्बिटल मिलेंगे तो आप बोलोगे तीन आणविक कक्ष बनेंगे, ठीक है, क्लियर है बात सभी को, ये ध्यान में रखना, ठीक है। अब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनना क्या बहुत आसान है? क्या कोई भी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना सकता है? नहीं फ्रेंड्स, उनकी ऊर्जा कंपेरेबल होनी चाहिए, ठीक है, जो उनकी एनर्जीज हैं वो कंपेरेबल होनी चाहिए। जैसे कि वन एस, वन एस के साथ मिला, आपस में कंपेरेबल एनर्जी हुई, टिक, ठीक है। वन एस टू एस के साथ मिला मेरे दोस्तों, आपकी एनर्जी कंपेरेबल नहीं है, एक की एनर्जी अलग है, एक की एनर्जी अलग है, ये दोनों कभी भी मिलकर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल नहीं बनाएंगे। एनर्जी हमेशा दोनों की आपस में कंपेरेबल होनी चाहिए, तभी आणविक ऑर्बिटल बनता है, या फिर ओरिएंटेशन ठीक होनी चाहिए। अब देखो ये एक दूसरे पे ओवरलैप करके ऑर्बिटल ओवरलैप कर सकते हैं, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना सकते हैं। पीजेड और पीएक्स थोड़ी ना कर सकते हैं, क्या ही ओवरलैपिंग हुई है, कैसे है कैसे है, तो ये नहीं बना सकते मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, ठीक है। तो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और एंटी बॉन्डिंग मैंने आपको सिखा दिया। जिसकी ऊर्जा कम है उसमें स्थिरता ज्यादा है, जिसमें ऊर्जा ज्यादा है उसमें स्थिरता कम है, ये बात याद रखना।
आबंध वाले आणविक कक्ष जो होते हैं, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हमेशा स्टेबल होते हैं। जो स्थिर होता है उसकी एनर्जी कम होती है, इसीलिए इन्हें नीचे रखा जाता है। जो अनस्टेबल होता है उसकी एनर्जी ज्यादा होती है, इसलिए इन्हें ऊपर रखा जाता है। तो सिग्मा स्टार ऊपर और सिग्मा नीचे, ये बात ध्यान रखना फ्रेंड्स। मैं आपको बेसिक से सिखा रही हूँ, एकदम जीरो से, नहीं तो मैं सीधा आपको फॉर्मूला बताती कि लो बेटे फॉर्मूले मारो रट्टे, फटाफट से क्वेश्चन ऐसे निकल जाएंगे। नहीं, समझो एक एक चीज को। ये थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ज्यादा नंबर इस थ्योरी से क्वेश्चन बहुत ज्यादा नंबर के एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। चलो, एटॉमिक ऑर्बिटल्स मिलकर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स बनाती हैं, ये बात हम डिस्कस कर चुके ऑलरेडी कि जो आपके परमाणु कक्ष है वो आपके अणु कक्ष बनाते हैं। ठीक है, जितने परमाणु कक्ष मिलेंगे उतने ही अणु कक्ष बनेंगे। जैसे यहाँ एटॉमिक ऑर्बिटल्स कितनी मिल रही है, वन प्लस वन टू, तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कितनी बन रही है, वन ये रही, वन ये रही, यानी कि टू, एक बॉन्डिंग और एक एंटी बॉन्डिंग। <laughs> ठीक है, ये बात सबको क्लियर हो गई। अब कहानी आती है दोस्तों, one of the most important, that is molecular orbital theory. ये एक ऐसी थ्योरी थी जिसने बॉन्ड ऑर्डर, कितने आबंध बनते हैं किसी में, इसकी नॉलेज दी हमें। इस थ्योरी ने हमें बॉन्ड की, आबंध की लंबाई के बारे में बताया। इस थ्योरी ने हमें आबंध में ताकत कितनी होगी ये बताया। और इस थ्योरी ने हमें मैग्नेटिज्म, चुंबकत्व के बारे में बताया कि कोई प्रतिचुंबकीय पदार्थ है, डायामैग्नेटिक है, कोई अनुचुंबकीय पदार्थ है, पैरामैग्नेटिक है। और ऑक्सीजन की कहानी में जो दर्द है वो इसी थ्योरी से प्रूफ हुआ। हमें लगता था ऑक्सीजन सोलह इलेक्ट्रॉन बोले तो इवन, इवन तो मतलब पेयरिंग वेयरिंग हो जाएगी, अनपेड इलेक्ट्रॉन होंगे नहीं, डायामैग्नेटिक नेचर है, लेकिन वो तो पैरामैग्नेटिक वाली नेचर शो कर रहा था। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी ने ऑक्सीजन की चुंबकत्व, मैग्नेटिज्म को हमें प्रूफ कर कर मेरे प्यारे दोस्तों दिया। चलो आ जाओ, इसको अब हम समझेंगे। आपके एटॉमिक ऑर्बिटल्स मिलते हैं, ठीक है, और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स बनाते हैं। आपके एटम के कक्ष, ठीक है, परमाणु कक्ष मिलकर, ये सबको पता चल गया अब तक, मैंने समझा दिया क्या बनाएंगे, आणविक कक्ष, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल फॉर्म करेंगे। ठीक है, जैसे दोस्तों फॉर एग्जांपल देखो यहाँ पे वन एस है, वन एस ऑर्बिटल इसका, वन एस इसका, दो एटॉमिक ऑर्बिटल हैं, दो ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बने, सिग्मा वन एस यानी कि बॉन्डिंग, आबंध मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, जो ये दोनों को ऐड करके बन रहा है, इसकी ऊर्जा कम है तभी इनको नीचे लिखा है, स्थिरता ज्यादा है तभी मेरे दोस्तों इसे नीचे लिखा है। ये आपका एंटी बॉन्डिंग है सिग्मा स्टार। उसके बाद आपको पता है टू एस आता है, हम ऐसे करते हैं one S, two S, two P, यही सब हम कर रहे हैं, बस अब इनको खोल के मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाए जा रहे हैं। टू एस आता है आपके पास, सिग्मा टू एस नीचे और सिग्मा स्टार टू एस ऊपर। उसके बाद टू पी आता है, पी में हमें पता है पी एक्स होता है, एक हमें पी वाई पता है और एक हमें पी जेड पता है, है ना, ये हमें पता है। तो इसका पाई टू पी एक्स ये रहा नीचे, पाई टू पी वाई ये रहा, ऊपर आपका आ गया सिग्मा टू पी जेड, ठीक है, ये। उसके बाद pi star two P X, pi star two P Y और ऊपर आ गया सिग्मा टू पी जेड। मेरे दोस्तों इस प्रकार से मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के डायग्राम को बनाया जाता है। अब आप सोचोगे मैम हे भगवान ये कौन याद करेगा भाई, चुटकियों के अंदर हो जाएगा, समझना है याद करने में है ही क्या इसके, ठीक है। अब सुनो, ये डायग्राम दो प्रकार के बनते हैं, ठीक है, दो प्रकार के अंदर इन्हें वर्गीकृत किया गया है। ये तो आपने पहला केस देखा, एक और केस है, दो केस हैं। केसेस क्या है ये बात समझते हैं हम कि ये केस हमारे इस केस में क्या बनते हैं, ठीक है। सुनो दोस्तों, अगर इलेक्ट्रॉन्स आपके पास, मान लो किसी के अंदर इलेक्ट्रॉन्स की संख्या अगर मैं बात करूं, इलेक्ट्रॉन्स की बात करूं, अगर किसी के पास इलेक्ट्रॉन्स लेस देन है या बराबर है चौदह के, <clears throat> किसी के पास इलेक्ट्रॉन कम है या फिर इक्वल है, किससे इक्वल है, फोर्टीन से, तो हमारा ये वाला मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल एमओटी डायग्राम बनेगा। मान लो आपके पास चार से कम इलेक्ट्रॉन है, मान लो आपके पास चार चौदह रुपए है, चौदह से कम इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ठीक है। अब मेरा मन कर रहा है यार बेचारों के पास चौदह से कम इलेक्ट्रॉन है या चौदह ही है, ये लाइफ में आगे बढ़े, मैं चाहती हूँ ये ऊपर को ग्रो करे, आगे बढ़े, तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम आपका ऐसा बनता है। कहने का मतलब pi two P X, pi two P Y नीचे, इधर आता है आपका सिग्मा टू पी जेड, फिर आता है पाई स्टार एंटी बॉन्डिंग वाले, और फिर आते हैं यहाँ सिग्मा स्टार। तो आपके दो ट्रायंगल जैसे बनते हैं, ये बात याद रखना, क्योंकि जब आपके इलेक्ट्रॉन्स चौदह से कम है, मैं चाहती हूँ कि मेरे भाई की सैलरी बढ़िया हो जाए, मेरे दोस्तों की सैलरी एक नंबर क्लासी हो जाए, चौदह रुपए यार कोई सैलरी होती है नहीं ना, ठीक है, तो आपकी सैलरी बढ़िया हो तो ट्रायंगल्स ऊपर को बनेंगे जब इलेक्ट्रॉन अगर आपके पास लेस देन इक्वल टू फोर्टीन हो गया। अभी हम इसमें इलेक्ट्रॉन भरेंगे, डोंट वरी, बस अभी आप डायग्राम की शक्ल देखो, दैट्स इट। नेक्स्ट, अगर आपके पास इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, फोर्टीन से ज्यादा है, कहने का मतलब आपके पास बढ़िया एकदम एक नंबर सैलरी है यार, एकदम झकास, ठीक है, उस केस के अंदर दोस्तों आपका जो डायग्राम बनता है वो ऐसा बनता है ट्रायंगल। अब मेरे को कोई चक्कर नहीं है यार, आपके पैसे बढ़े ना बढ़े, आप एक बढ़िया स्टेबल पैसे कमा रहे हो, गुड, आपके पास ज्यादा इलेक्ट्रॉन से ज्यादा पैसे हैं। तो इस केस में सिग्मा टू पी जेड नीचे आता है, ये रहा, फिर आपका पाई टू पी एक्स होगा, फिर इसके साथ पाई टू पी जेड होगा। रुकिए मैं आपको बना के दिखाती हूँ। ये pi sigma two P Z नीचे आता है, ये रहा, फिर उसके बाद ये आपके पास पाई टू पी एक्स है, ये पाई टू पी वाई है, फिर यहाँ पे आपके पास pi star two P X, pi star two P Y और sigma star two P Z. Friends ये ध्यान में रखनी है, ये डायग्राम ध्यान में रखनी है। एक याद हो गया तो दूसरा याद हो जाएगा। जैसे ही आप इनको लगाना शुरू करोगे ना क्वेश्चंस के अंदर, आप इजीली इन्हें समझ पाओगे, कोई भी बड़ी बात नहीं है। चलो आ जाओ फिर ऐसा करते हैं, सॉल्व करके देखते हैं, ठीक है। बढ़िया, एक आधा क्वेश्चन मान लो अगर मैंने आपको दे दिया तो आप इसको कैसे निकालोगे, फटाफट से पहले ही देखते हैं। मान लो ऑक्सीजन की कहानी का दर्द ही देख लेते हैं, ठीक है। ऑक्सीजन O2 के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स थे दोस्तों, सिक्सटीन, एग्री करते हो, ठीक है। अच्छा, हमें क्या लग रहा था ये डायामैग्नेटिक है, प्रतिचुंबकीय पदार्थ है, चलो एमओटी डायग्राम में भर के देखते हैं। सबसे पहले नीचे यहाँ पे आएगा सिग्मा वन एस, ठीक है, आप ऊपर आओगे सिग्मा स्टार वन एस, फिर आप ऊपर आओगे सिग्मा टू एस, फिर आप और ऊपर जाओगे सिग्मा स्टार टू एक्स। अब ये 16 इलेक्ट्रॉन्स है, कितने हैं, ज्यादा ही है ना 14 से, तो आपके पास सिग्मा टू पी जेड आएगा पहले, उसके बाद पाई टू पी एक्स और इधर पाई टू पी वाई, और उसके बाद pi star two P X, pi star two P Y, ये पाई स्टार वाले हैं, और ऊपर sigma star two P Z. ये आपका मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम बन गया। अब इसमें अपन क्या भरेंगे, इलेक्ट्रॉन। <clears throat> चलो कितने इलेक्ट्रॉन है, 16 इलेक्ट्रॉन। जो भी इलेक्ट्रॉन इसके अंदर भरे जाते हैं आपके आफबाउ प्रिंसिपल, हुंड रूल्स, उसके हिसाब से भरे जाते हैं, मतलब इलेक्ट्रॉन की फिलिंग तो उसी हिसाब से मेरे दोस्तों होगी। चलो भरते हैं। सबसे पहले 16 इलेक्ट्रॉन्स भरने हैं। सबसे पहले मैंने भरे सिग्मा वन एस में 2 इलेक्ट्रॉन, भर गए 2, ठीक है। उसके बाद सिग्मा स्टार में 2 इलेक्ट्रॉन, 4 हो गए, इसमें 2 6, इसमें 2 8, इसमें 2 10 इलेक्ट्रॉन्स हो गए। यहाँ पे दोस्तों एक इलेक्ट्रॉन पहले 11 फिर 12, ठीक है, तो 2 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ठीक है, 11 12 हो गए। एक इलेक्ट्रॉन फिर भरेंगे 13 1 14। यहाँ पे आपको पता है अगर सेम एनर्जी हो किसी की, ठीक है, तो पहले एक एक इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिटल को दिया जाता है, उसके बाद आपकी पेयरिंग की जाती है, ठीक है। हम लोगों को ये बात पता है, अगर नहीं पता तो मैं आपको बता देती हूँ दोस्तों। हुंड्स रूल ने कहा कि अगर लंगर के अंदर वाहिगुरु का लंगर है, मान लो सब लोग एक लाइन में है, ठीक है, कोई लंगर है कोई भोग है, पहले एक एक रोटी सबको दी जाती है, ऐसा थोड़ी पहले वाले को दो दो रोटी दे दी, नहीं, सबको पहले एक एक रोटी दे दी, दे दी जाती है ताकि भैया सबको एक एक रोटी मिल जाए, उसके बाद हम रिपीट करेंगे। इसे हुंड्स रूल कहते हैं। 2 इलेक्ट्रॉन यहाँ मैंने भर दिए, ठीक है, तो अब मेरे पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं जो फिल हो चुके हैं, 2 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 और 16। फ्रेंड्स आप एक चीज देख रहे हो, यहाँ पे 2 इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड हैं। ये 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स ने हमें प्रूफ करके बताया कि भैया ऑक्सीजन कैसी नेचर का होता है, पैरामैग्नेटिक। ऑक्सीजन अनुचुंबकीय पदार्थ है, यहां से पता चला। इवन इलेक्ट्रॉन्स या ऑड इलेक्ट्रॉन्स कभी नहीं बताते कि कोई डायामैग्नेटिक है, प्रतिचुंबकीय है या फिर कोई अनुचुंबकीय है, पैरामैग्नेटिक है। ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी हमें बताती है। अब मान लो एग्जामिनर मुझसे पूछे बॉन्ड ऑर्डर क्या है ऑक्सीजन का, ठीक है, आप बताओ। बॉन्ड ऑर्डर का एक फॉर्मूला याद रखना, वन बाय टू, ठीक है, number of bonding electrons number of anti bonding divide by two, ऐसे करके हम निकालते हैं। बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, चलो कैलकुलेट करें, ये 2 बॉन्डिंग, ये भी 2 4 बॉन्डिंग, ये भी 2 6, ठीक है, 7 8 9 10, 10 बॉन्डिंग है, मैंने लिख दिया 10 माइनस एंटी बॉन्डिंग कितने हैं दोस्तों कैलकुलेट करें, 2 2 4 5 6, यहाँ पे आ गया 6 डिवाइड बाय 2, ये टोटल हो गया 4 डिवाइड बाय 2, तो यहाँ आ गया 2, यानी कि 2 इलेक्ट्रॉन्स। आप बोलोगे 2 बॉन्ड, आप बोलोगे ऑक्सीजन का मैम बॉन्ड ऑर्डर 2 होता है, कहने का मतलब ऑक्सीजन डबल बॉन्ड बनाता है, ये तो ऑब्वियस ही बात है, तो हमें भी पता है ऑक्सीजन जो है ऐसे एग्जिस्ट करता है, 2 बंद ऑक्सीजन के होते हैं। ये यहाँ से पता चला दोस्तों, बॉन्ड ऑर्डर ऐसे कैलकुलेट करते हैं। एग्जामिनर आपको बोल दे O2 positive, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन कम करना है, आप इस ऑर्बिटल से एक इलेक्ट्रॉन को गायब कर देना, सेम फॉर्मूला लगाना, half into number of bonding minus number of anti bonding. Bonding 10 है, एंटी बॉन्डिंग से एक इलेक्ट्रॉन गया, ये 5 हो गया, तो 2 डिवाइड बाय Five divide by two, two point five, फिर आप बोलोगे O two positive का बॉन्ड ऑर्डर 2.5 है। ऐसे क्वेश्चन एग्जामिनर बोलेगा O2 negative का निकालो, O2 to negative का निकालो, बस आपको इलेक्ट्रॉन्स प्लस में रिमूव करते चलना है और आपको नेगेटिव में ऐड करते चलना है और सबसे लास्ट के ऑर्बिटल से ही ऐड होंगे और निकलेंगे, सिंपल, क्योंकि जो बाहर के ऑर्बिटल होते हैं वही आबंध बनाने में पार्टिसिपेट करते हैं। इसे कहते हैं दोस्तों, इसी ने प्रूव किया कि ऑक्सीजन जो है अनुचुंबकीय पदार्थ है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो आपका ऑक्सीजन ये रहा, मोर देन 14 इलेक्ट्रॉन्स जिनमें भी होंगे उनमें ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम लगेगा, जो कि हमें ये प्रूव करके बता रहा है कि ऑक्सीजन पैरामैग्नेटिक नेचर का है। बॉन्डिंग कितने उसमें 10, एंटी बॉन्डिंग 6, डिवाइड बाय 2, क्वेश्चन खत्म। ऐसे आपसे एग्जामिनर कुछ भी पूछ सकते हैं, मान लो उसका मन कर रहा है वो आपसे नाइट्रोजन पूछ रहा है, ठीक है, आपको पता है नाइट्रोजन में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, 14, <clears throat> सबको पता है ना ये, ठीक है, एक नाइट्रोजन में 7, दूसरे में 7, टोटल हो गए 14। आप बोलोगे मैम नाइट्रोजन में 14 इलेक्ट्रॉन है, मैं दूसरे वाला डायग्राम यूज करूंगा जिसमें मैं चाहती थी कि आप अपने जीवन में ग्रो करो। उस केस में आप इलेक्ट्रॉन पहले पाए, ठीक है, two p x pi two p y में भरोगे, फिर आपका सिग्मा टू पी जेड आएगा, फिर यहाँ pi star two p x, pi star two p y, sigma star two p z. Friends ऐसे हम लोग भरेंगे। यहाँ पे एग्जामिनर यह नाइट्रोजन का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम, एग्जामिनर हमें पूछे नाइट्रोजन की नेचर कैसी है, 14 इलेक्ट्रॉन भरने हैं नाइट्रोजन में, चलो भरें, ठीक है। यहाँ पे नीचे है आपके ये बना, यहाँ पे इन्होंने सिग्मा वन एस, ठीक है, और सिग्मा स्टार वन एस, यहाँ पे सिग्मा वन एस और सिग्मा स्टार वन एस भी प्रेजेंट है। ये रहा, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ, दो यहाँ, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, चौदह इलेक्ट्रॉन भर गए। हम देख सकते हैं सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स भरे हुए हैं। मैं बोलूं ऑल इलेक्ट्रॉन्स आर फील्ड, सारे भरे हैं, देख लो आप कहीं पे अनपेड इलेक्ट्रॉन है नहीं, तो मैंने बोला अरे मेरे भाई ये डायामैग्नेटिक नेचर का है क्योंकि सारे इलेक्ट्रॉन मुझे पेयर्ड दिख रहे हैं। इसे कहते हैं प्रतिचुंबकीय पदार्थ नाइट्रोजन N2। कोई मुझे बोले मैम बॉन्ड ऑर्डर बताओ, कितने आबंध बना लेता होगा नाइट्रोजन, मैं बोलूंगी हाफ। बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स दो दो चार पांच छह सात आठ नौ दस, मैं बोलूंगी दस माइनस एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन्स कितने, दो ये रहे, दो ये रहे, चार माइनस फोर, यानी कि सिक्स माइनस टू तीन। आप बोलोगे मैम नाइट्रोजन जो है ना एन, तीन बॉन्ड बना के नेचर में एग्जिस्ट करता है। Friends very important, bond order हम लोग ऐसे कैलकुलेट करते हैं, किसी में दो ही बंद है, दो ही बंद है, चार बंद है, पांच बंद है, छह बंद है, किसमें कितने बंद है, इस तरीके से वो हमें निकाले जाते हैं। बॉन्ड ऑर्डर को इस तरीके से हम लोग कैलकुलेट करते हैं, ये बात याद रखना। जो मेरे दोस्तों आपका जितना बॉन्ड ऑर्डर होता है ना, ठीक है, बॉन्ड ऑर्डर जो है वो आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है बॉन्ड लेंथ के, ये बात भी ध्यान रखना। मान लो किसी में बॉन्ड ऑर्डर कम है, यानी कि कोई एकल बंद है, सिंगल बॉन्ड, इसकी बॉन्ड लेंथ लंबी होगी।
किसी में बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा है मतलब ट्रिपल बॉन्ड, द्विबंध, इसकी बॉन्ड लेंथ जो है वो आपकी कम होगी। फ्रेंड्स इनवर्सली प्रोपोर्शनल है आबंध का ऑर्डर और आबंध की लंबाई। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी ने हमें आबंध का ऑर्डर बताया, ठीक है, आबंध की लंबाई बताई, हमें उसकी नेचर बताई कि प्रतिचुंबकीय है या फिर आपके अनुचुंबकीय है। आप लोगों को मैंने एमओटी जो है वो बता दी, वो सिखा दी। फ्रेंड्स इसे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी कहते हैं। इसके बहुत सारे क्वेश्चंस मैं अपने सेशन के अंदर आपको प्रैक्टिस करवाऊंगी। एमओटी की ये वीडियो देखने के बाद आपकी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी पक्की है। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम इसके बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। आप लोगों को 6 पीएम पे मेरे साथ जुड़ना है, TGT PGT channel Testbook super coaching. कोई स्टूडेंट मेरे साथ पेड कोर्स में जुड़ के अच्छे से चीजों को समझना चाहता है तो रितिका कूपन कोड को लगा सकता है, आर I T I के ए, ये कूपन कोड है जिससे आपको डिस्काउंट सस्ता मिलेगा। सब लोगों को क्लास के अंदर जुड़ना है। वीडियो अच्छी लगी लाइक ठोकते चलो, रोज लाइव आओ, रोज लाइव आओ, ठीक है। आपका एग्जाम bpsc TRE 3.0 क्वालिफाई करवाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी, ठीक है। अच्छे से एक एक चीज जीरो लेवल से आपको समझाऊंगी, जीरो से हीरो बनाने का मेरा मिशन है दोस्तों। आपको अनपेड इलेक्ट्रॉन, मैं कभी भी कुछ ऊपर से नहीं पढ़ाती यार, रट लो रट लो, समझ में आना चाहिए। अनपेड इलेक्ट्रॉन्स हमेशा पैरामैग्नेटिक नेचर होगी, पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स जो है हमेशा डायामैग्नेटिक नेचर के होंगे। हिंट क्या है, अगर आपके पास 16 इलेक्ट्रॉन्स हो, 10 इलेक्ट्रॉन्स हो, ये इवन इलेक्ट्रॉन्स है, हमें लगेगा कि ये डायामैग्नेटिक होगा मैम, प्रतिचुंबकीय, लेकिन ये दोनों आपके पैरामैग्नेटिक होते हैं। बाकी जितने भी जिनमें ऑड इलेक्ट्रॉन्स हैं वो सारे आपके पैरामैग्नेटिक नेचर के ही होते हैं, लेकिन इवन इलेक्ट्रॉन वाले सिर्फ दो ही हैं जो आपके पैरामैग्नेटिक है। लेकिन मैम हमें इन हिंटों की जरूरत नहीं है, हमें इन चीजों की जरूरत नहीं है, हमें तो कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, हम तो ऐसे ही सॉल्व कर देंगे, हमने क्या लेना हिंट से, हमें कोई मतलब नहीं किसी हिंट से, समझ गए। अब ये कॉन्सेप्ट आपका पक्का हो गया। नेक्स्ट क्लास में जब हम मिलेंगे एमओटी से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेके आऊंगी। 4-5 नंबर पक्के हुए हैं आज की वीडियो आपको देख के। नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करके हम लोग और शानदार कर लेंगे हमारी तैयारी को। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी है कि लाइक ठोक दो सभी लोग, क्वेश्चन प्रैक्टिस करना, तब आपको मजा आ जाने वाला है। तो friends thank you so much, मेरे साथ 6 बजे टेस्टबुक SuperCoaching के टीजीटी पीजीटी चैनल पर लाइव जुड़ते रहिए। धन्यवाद।